हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम आकाश और आप देख रहे हैं Akash Lecture Online. दोस्तों, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कक्षा ग्यारहवीं का अध्याय दो, parmanu sanrachna. इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे samisrhanic व sambharic में अंतर और क्या होते हैं, इनको हम पूरा समझने वाले हैं आज। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहें अंत तक बिना स्किप किए। तो दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को। samisrhanic, आज हम पढ़ने वाले हैं samisrhanic. तो दोस्तों, samisrhanic का मतलब होता है सम स्थान, मतलब जो आवर्त सारणी है उसमें समान स्थान मिलना, उसका मतलब होता है samisrhanic. तो दोस्तों, इसकी खोज एस्टोन ने की थी। जो samisrhanic हैं उसकी खोज एस्टोन के द्वारा की गई। इसकी परिभाषा है कि एक ही तत्व के वे परमाणु, एक ही तत्व के वे परमाणु जिनके परमाणु क्रमांक समान होते हैं लेकिन द्रव्यमान अंक भिन्न भिन्न होते हैं, samisrhanic कहलाते हैं। दोस्तों, मैं अभी आपको एक एग्जाम्पल दूंगा। सबसे पहले आप इतना समझ लें कि एक ही तत्व के वे परमाणु, एक ही तत्व के वे परमाणु जिनके परमाणु क्रमांक समान, जिनके परमाणु क्रमांक समान लेकिन द्रव्यमान अंक भिन्न भिन्न होते हैं। जो द्रव्यमान अंक है कैसे हैं, भिन्न भिन्न। फिर से मैं आपको बता दूं कि जो samisrhanic होते हैं वो एक ही तत्व के परमाणु होते हैं, एक ही तत्व के परमाणु होते हैं जिनके परमाणु क्रमांक समान, परमाणु क्रमांक क्या होते हैं, समान। अगर परमाणु क्रमांक समान है तो वह तत्व समान स्थान पर स्थापित होगा, लेकिन द्रव्यमान अंक कैसे हैं, द्रव्यमान अंक भिन्न भिन्न होते हैं, samisrhanic कहलाते हैं। सम का मीनिंग होता है समान, सम का मीनिंग क्या होता है, समान। इसमें एक तत्व के samisrhanic परमाणु क्रमांक, जो एक तत्व के samisrhanic हैं, परमाणु क्रमांक, प्रोटॉन संख्या, इलेक्ट्रॉन, रासायनिक गुण आदि में समान होते हैं। जो samisrhanic हैं उनकी हम पहचान मास स्पेक्ट्रोमेट्री मेथड द्वारा हम करते हैं। और जो पूरी आवर्त सारणी में जो आपका टिन, टिन तत्व है एस एन, इसके सर्वाधिक samisrhanic अभी तक ज्ञात हैं। तो दोस्तों, हम आगे मूव करते हैं। सबसे पहले आप एक बार देख लें कि जो samisrhanic हैं, samisrhanic का मतलब होता है समान स्थान, आवर्त सारणी में समान स्थान मिलना। इसकी खोज एस्टोन के द्वारा की गई, जैसा आप देख रहे हैं। तो इसकी परिभाषा बनती है कि एक तत्व के वे परमाणु जिनके परमाणु क्रमांक समान लेकिन द्रव्यमान अंक कैसे हैं, भिन्न भिन्न होते हैं, samisrhanic कहलाते हैं। जो samisrhanic होते हैं उसमें परमाणु क्रमांक समान, प्रोटॉन संख्या समान और इलेक्ट्रॉन संख्या और रासायनिक गुण समान होते हैं। समस्थानिकों को मास स्पेक्ट्रोमेट्री मेथड द्वारा पहचाना गया है और अभी तक ज्ञात जो तत्व हैं उसमें जो टिन है आपका, अभी तक ज्ञात तत्वों में जो टिन है उसके सर्वाधिक samisrhanic अभी तक ज्ञात हैं।
एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि हाइड्रोजन के तीन samisrhanic होते हैं, अतः तीनों समस्थानिकों के परमाणु क्रमांक समान होंगे। हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? एक। तो इन तीनों के जो परमाणु क्रमांक हैं वो एक ही होंगे, पर द्रव्यमान अंक भिन्न भिन्न होंगे। तो देखिए यहाँ पे जो नीचे दिख रहा है ए वाला, ए क्या है? जेड है, परमाणु क्रमांक है ए। ए क्या है? जेड है। नीचे वाला क्या है? परमाणु क्रमांक, ऊपर वाला क्या है? परमाणु भार, ए है, क्या है? ए। ठीक है, तो यहाँ पे जो वन एच वन है जिसे हम प्रोटियम बोलते हैं, वन एच टू है जिसे हम ड्यूटेरियम बोलते हैं, वन एच थ्री है जिसे हम टाइटेनियम बोलते हैं। देखिए किसी तत्व को लिखने का क्रम होता है एक्स, मान के चलो ये तत्व है, एक्स क्या है? तत्व है। जो यहाँ पे नीचे लिखा है वो जेड होता है और जो यहाँ पे ऊपर लिखा होता है वो ए होता है। ए मतलब क्या होता है? परमाणु भार, और जेड क्या है? परमाणु संख्या। ठीक है, इसके बाद या हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं इसको, एक्स जेड हम इस साइड लिखेंगे और ए हम इस साइड लिखेंगे। आप तो एक कंसेप्ट याद रखें, जो नीचे है वो परमाणु क्रमांक है और जो ऊपर है वो परमाणु भार है। इतना क्या क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। sambharic, तो sambharic का मीनिंग क्या होता है? सम का मीनिंग होता है समान से, सम का मीनिंग क्या है? समान, और भारिक का मतलब होता है समान भार। ठीक है, तो इसकी खोज स्टीवर्ट ने की थी। इसकी हम सबसे पहले परिभाषा देख लेते हैं। तो परिभाषा है वे परमाणु, वे परमाणु जिनके परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न लेकिन द्रव्यमान अंक, परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न लेकिन द्रव्यमान अंक समान होते हैं। कौन समान है? द्रव्यमान अंक, मतलब द्रव्यमान अंक का मीनिंग क्या है? भार से है। तो वे परमाणु जिनके परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न लेकिन द्रव्यमान अंक समान होते हैं sambharic कहलाते हैं। sambharic परमाणु क्रमांक, प्रोटॉन संख्या, इलेक्ट्रॉन संख्या और न्यूट्रॉन संख्या तथा रासायनिक गुणों में भिन्नता रखते हैं। एक बात याद रखना, जो रासायनिक गुण हैं वो इलेक्ट्रॉन पर निर्भर रख निर्भर रखते हैं, क्योंकि जो रासायनिक गुण हैं वो इलेक्ट्रॉन पर निर्भर होते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन चेंज है तो रासायनिक गुण चेंज जरूर होंगे। ठीक है, इसके बाद ये मात्र द्रव्यमान अंक समान रखते हैं। जो sambharic हैं केवल भार में ही समान होते हैं और किसी चीज़ में भी समान नहीं होते। इसके बाद एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। एक एग्जाम्पल ये है कि जो आर्गन है और कैल्शियम है, यहाँ पे देखो जो ए, ए क्या है? भार है। ए, ए मीन्स ए को हम रिप्रेजेंट करते हैं एटॉमिक मास, तो ये द्रव्यमान संख्या है, या हम बोल सकते हैं यहाँ पे भी ये द्रव्यमान संख्या है। तो यहाँ पे देखिए दोनों तत्व हैं, दोनों के भार कैसे हैं, समान है। लेकिन यहाँ पे देखिए ये जेड है, जेड का मीनिंग क्या होता है, परमाणु क्रमांक। ये यहाँ पे देखिए क्या है, जेड। तो परमाणु क्रमांक कैसे हैं, परमाणु क्रमांक कैसे हैं दोस्तों, भिन्न भिन्न, लेकिन परमाणु भार, परमाणु भार कैसे हैं, समान है ना, लिखे दे रहे हैं समान, समान, ओके। तो परमाणु भार कैसे हैं, समान है। तो हम इस प्रकार पहचान कर सकते हैं। दोस्तों मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ, samisrhanic मतलब वे तत्व जिनके परमाणु क्रमांक समान, sambharic का मतलब वे तत्व जिनके परमाणु भार समान। ठीक है दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आप सबको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमारे साथ अपना डाउट शेयर ज़रूर करें, और आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक, आपका एक शेयर और आपका एक सब्सक्राइब मुझे बहुत ही मोटिवेट करता है। तो दोस्तों मैं आपके लिए इतने अच्छे नोट्स लाता हूं, तो मैं आशा करता हूं कि आपको ये पसंद ज़रूर आए होंगे और आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको यह वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर ज़रूर कर दें। अगर पसंद ना आए तो वीडियो को डिसलाइक ज़रूर करके जाएं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, कल मिलेंगे।